आईने हिंदी के एक नए एपिसोर में आपका स्वागत है जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडिन डिफेंस की प्रमुक अपडेट्स को और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लाइट काम बैटर क्राप तीज़स की ट्रिनर वैरियंट्स के बारे में दोस्तों हाली में तेजस मार्क 1A को लेकर के हमारा एक लंबा इंतजार खतम हुआ क्योंकि फरवरी से लेकर के मार्स तक हमें इस चीज़ की उमीद थी कि आज नहीं तो कल हमें तेजस मार्क 1A की पहली उड़ान देखने को मिलेगी और ऐसा हुआ भी तेजस मार्क 1A की पहली variant को लेकर के है खाली में तीजस का जो पाचवा ट्रेनर variant है जिसको हम LT 5205 के नाम से जानते हैं इसकी पहली उडान को आयुजित किया गया है और अब यह aircraft हिंदुस्तान Aeronautics Limited के द्वारा delivery के लिए तयार है इसके पहले जो चौधा aircraft था उसने अपनी उडान बरी थी जिसको हम LT 5204 के नाम से जानते हैं और हिंदुस्तान Aeronautics Limited इस समय इनके production को ramp up करने का हर संभव प्रयास कर रही है भारती व वायुसे ना को जो पहला टेजस ट्रेनर aircraft था यह October 2023 में मिला था और यह पाइलेट ट्रेनिंग के लिए काफ़ी जदा महात्यपूर्ण है इसका इस्तिमाल ना सिब पाइलेट ट्रेनिंग के लिए किया जाएगा बलकि किसी भी विश्वम परस्तिती में यह सिम उसी capability के साथ यूद कर सकेगा जो की तेजस मार्क वन के पास है आपको बताते चले कि इस समय इल्टी 5205 जो है इस समय डिलिवरी के लिए तयार है और भारतियों वायू सिना को यह बहुत जल्द मिल जाएगा और इसे कमिशन भी कर दिया जाएगा अब कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो हिंदुस्तान ऐरोनॉटिक्स लिम्टेड तक उनका टार्गेट था कि तक्रीबान आठ ट्रेनर एरक्राप्ट को डिलिवर किया जाए हाला कि करेंट स्टेटस का इंतजार हमें है लेकिन उनका यह कहना है कि 2026 से 27 तक सभी जो एरक्राप्ट हैं यह डिलिवर कर दिये जाएंगे यह एरक्राप्ट हमारे लिए काफी दादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि तेजस ट्रेनर का इस्तेमाल ना से तेजस प्रोग्राम में ट्रेनिंग के लिए किया जाएगा बलकि आने वाले भाविश्य में जो तेजस माक्टू और एमका जैसे प्रोग्राम हैं उनमें भी यह एक महत्पुन भूमिका रखेंगे क क्योंकि इनके इस्तेमाल से जो हमारे नए पाइलिट्स हैं इनको ट्रेन किया जाएगा ताकि वो इस एक्रॉप के बारे में बारीक से बारीक जो जानकारियां है उसको प्राप्ट कर सके और भविश्य में किसी भी प्रकार के दिक्कत ना हो हिंदुस्तान हेरोनोंटिक्स कि बात करें तो इस समय जो नासिक की प्रोडेक्शन लाइन है वो लगभग बनके तयार हो रही है जहां पर तेज़स एयरक्राप का प्रोडेक्शन किया जाएगा और इनिशली तो हजार चब्विस तक टार्गिट यह होगा कि 16 एयरक्राप प्रतिवर्ष की दर तक बनाए एयरक्राप्ट है और डिलिवर किये जा सकें रिपोर्ट्स यह भी सजेस्ट करती हैं कि इतने समय के साथ इनको जो प्रॉपर अप्ग्रेड्स हैं यह मिलते रहेंगे और इन्हें नियर मार्क वन ए स्टेंडर्ड का एयरक्राप बनाकर सामने रखा जाएगा जिसे कि हम दो भी देखने को मिला था और यह एयरक्राप उन तिरासी तेजस मार्क वन ए जिटका हिसा है जिनका कॉंट्रैक्ट 2021 में हिंदुस्तान और भारतिया वायव सिना के बीच में साइन किया गया था अब अगर हम तेजस के इस एयरक्राप्ट की बात करें यानि मार्क वन ए की बा तेजस मार्क वन एकी जो केनोपी है यह मार्क वन की तुलना में ज्यादा राउंडेड है और जो केबिन स्पेस है यह काफी स्पेशिस नजर आ रहा है यानि पाइलेट को बैटने में किसी प्रकार के दिक्कत का सामना वहाँ पर नहीं करना पड़ेगा और जो सिट्वेश वर्निंग रिसीवर का जैसा कि हम लोग से मार्क वन ए में देखते थे कि जो वर्टिकल फिन स्टेबलाइजर हैं वहाँ पर हमें देखने को मिल जाते थे लेकिन मार्क वन ए में ऐसा नहीं है मार्क वन ए में इनकी जो पोजिशन है उसको चेंज किया गया है और यह जो रि बिसिकली एर्क्राफ्ट के वर्टिकल फिन स्टेपलाइजर के पास देखने को मिलेंगे जिनको लेकर के यह कहा जाता है कि यह सॉप्टवेयर डिफाइन रेडियोज हैं जिन्हें बाला कोट स्ट्राइक के तुरण बात खरिदा गया था और भारती वाइव से ना ने यह डि इनका इस्तेमाल किया जाए लेकिन बाद में भारती वाइव से ना ने अपने जो लाइट कॉम्पैटेड क्राप्ट तेज़स की फलीट है उस पे भी इनका इस्तेमाल किया है ताकि जो स्टेक्यूर नेटवर्क सेंट्रिक आपरेशन है उसमें यह मादत कर सकें बीनिट है इसको काफिधा सेक्यूर बना देते हैं एक और बड़ा नोटिस्पल फीचर जो हमें देखने को मिला है वह है वह और यह एचेफ एंटीना की प्लेस्मेंट अगर आप मार्क वन की बात करें तो इन्हें लैंडिंग गियर्स के बाद में प्लेस किया गया था लेकिन मार् जो इस एक्राप में होने वाली है वो होने वाली है इसका पावर्फुल रेडार हालाकि इनीशल जो वैरियंट है तेजस मार्क वन एक यह हमें इस रेल के इल्टा एलम जो रेडार है खसकर टू जिरो फाइब टू इसा रेडार इनसे एक्विप होकर किया दिखाई पड़ मिसायल सामिल है जो कि सुदेशी BBR मिसायल है जो कि 110 किलोमेटर तक मारक्षमता के साथ आती है दूसरी मिसायल है और तीसरी मिसायल है अस्त्रम 1 और तू यह देखने को मिले जिससे कि इनकी काफ़ी इनhance हो जाएगी पुरुद्रम 2 की बात करें तो इसे as a air to surface missile भी इस्तिमाल किया जा सकेगा और इसे as a anti-radition missile भी इस्तिमाल किया जा सकेगा और ये हाइपरसोनिक स्पीड पे जाकर के जो enemy target है इनको destroy करने की capability के साथ में देखने को मिलने वाली है अगर हम ब्रमोज NG की बात करें तो ब्रमोज NG को लेकर की media reports में ये कहा जा रहा है कि ये missile भी अपने developmental trials की शुरुआत 2026 में करेगी और इनका स्थमाल भी तेजस मार्क 1A में होता दिखाई पड़ेगा तो overall ये aircraft बहुत जादा capable होने वाला है तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही हमाशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करिए नए है तो चैनल को subscribe करिए क्योंकि हम आपके लिए इसी प्रकार की जो updates हैं इनको लेकर के आते रहते हैं तो मिलते हैं अपने एक लिए वीडियो में तो तक के लिए जै हिंद।